आज अपने बात करेंगे इसकेल के बारे में पैसे पिछले वीडियो में मैंने इसकेल के बारे में खूब बातें आपको बताईए लेकिन आज हम वास्त में जो हमारी खुद की आवाज की जो इसकेल हैं उसका कैसे पता लगाएं कि हमारा सा कौन सा है हमारा सा ही हमारी इसकेल है मतलब हमारे आवाज की एक ऐसी टोन जो बहुत ही सरलता से हम उसको बोल सकें उदाण के लिए जैसे आपको घर में कोई आवाज देता है और आप उतर देते हैं हाँ हलो कोई भी तो वो जो आवाज होती है वो आपकी आपका सा है गाने में भी इसी तर से हैं कि बहुत इसपस्ट जो आपका पहला स्वर है सा की नीचे नीधप भी होते हैं लेकिन सा का निदर्ण करना आसान भी है और बहुत पेचिदा भी है आसान तो किसके लिए है कि जब आपने कुछ रियाज किया हो तो आसान है कि यहां तक आप पहुंचते हो मत तक पहुंच जाते हो तो आपका यह स्केल हो सकती है या एक स्वर उपर नीचे हो सकता है आपने कई वीडियो देखे हongगे मैंने भी आपको बताया लेकिन इंसकेल के ऊपर ही सारी है अपन निरधान कर दें कि सकेल मैं तो इसकेल चुन लेता हूं और फिर अपन सारे गाने गालेंगे हैं यह गलत है यह मतलब आपको समझने है कि इसकेल चुनने से गाने नहीं गा नमाज है उसकी स्केल है जो वास्ताबे जो हमको बताते हैं ग्यानी जन क्या आपकी स्केल इस तरह से चुनने हो वो ही हमारी स्केल तो है वो गलत नहीं कहते हैं लेकिन स्केल गाने की स्केल अलग चीज़ ज क्योंगी गाने खुदी स्केल में बने होगा होते हैं समझ रहे है मरी बात इसलिए सिंगर की तो क्या है जिसा आप हर्मोनिम सीक रहे हो और साथ में गा रहे हो तो मालो अब आप कुछ ने सीख रहे हो आप हार्मोनियम बजा रहे हो तो हार्मोनियम जो है हार्मोनियम की क्या स्केल है हार्मोनियम की स्केल क्या है पहला सुरह वो है कि पहला सब तक है क्या हार्मोनियम क्या स्केल है तो हार्मोनियम की स्केली सी सार्प है क्योंकि मद्य सब्टक का पहला सुर जो है वो सी सार्प है तरह से हार्मोनियम में तीन सब्टक होते हैं और मद्य सब्टक का पहला बटन जो हम पहली काली को मानते हैं तो वो एक तरह से हार्मोनियम की स्केल हो गई ठीक है हार्मोनियम की यूनिक स्केल हो गई और हमें भी यह करा जाता है कि हमारे आवाज जो हार्मोनियम के मद्य सब्टक के पहली काली से मिलती है तो हार्मोनियम की आवाज कितने इसपस्ट है ठीक है आवाज मिलती है और वो मिलती है आवाज तो किस की मिलती है कोई कहता है इस्त्रियों की तो और महिलाओं की तो आवाज इसके नीचे चौती काली मंदर सब्तक की चौती काली से मिलती है तो इसका मतलब यह हुआ कि हमारा जो मद्य सब्तक है हमारे आवाज का जो मद्य सब्तक है वो हमको डून ना पड़ेगा तो हमारे आर्मोनियम की रेंज है कितने तीन सब्टक की रेंज तीन सब्टक होते हैं तीन सब्टक है मंद्र सब्टक, मद्दी सब्टक और तार सब्टक तो इसी तरह हमारे आवाज के जो तीन सब्टक है उन में हमारा मद्दी सब्टक का सा कौन सा स्वर है? हमारे मद्दी सब्टक का इसमें जो हर्मनिय में जो मद्दी सब्टक का सा जो दिया हुआ है वो बहुत ही उंचे-उंचे का लाकारों का है आम आदमी का नहीं है मैं यह बात पहले भी कह चूआ हूँ लेकिन जो साँ आप चुनेंगे आपकी आवाज का वो मद्य सब्थका होगा चाहे आप नीचे के सुर को मद्य सब्टक के नीचे मंद्र सब्टक के किसी भी सुर को आप चुन लो तो वो आपका अगर मालो सा है तो वहाँ ही से मद्य सब्टक सुरू होगा बहुत एजी बात है लेकिन कहा यह जाता है कि आप सा से सुरू करो अब कौन शासा इसलिए सिखाने के हिसाब से ये एक शारा है कि सी सार्प से सुरू कीजिए और मद तक अगर आप पहुंछ जाते हैं अतार सब तक में तो सी सार्प आपकी स्केल हुई लेकिन सी सार्प से हम चलते हैं तो मद तक पहुँआँग ने कैसे अभी तो हम harmonium सीख रहे हैं तो ये मद्य सब तक जो harmonium का है वो scale की पैचान के लिए है ये तो original scale तो यही है मद्य सब तक की पहली काली से लेके मत अगाप पहुंँ जाओगे तो C-SARP उनकी scale होगी लेकिन हम C-SARP की scale के लायक थोड़ी है क्योंकि हमने अभी तक रियाज भी नहीं किया है मैंने अब तक जो अभी तक आप अपन step तो step चल रहे हैं मैंने आपको सिरफ अंगुलिया चलाने का कहा है इसलिए आपको C-SARP से अंगुलिया चलाने का मैंने बताया कि जब आपके अंगुलिया की practice अच्छी तरह से हो जाएगी तो इसके उपर रियाज करेंगे इसके उपर इन साथ सोरों का C-SARP से लेके यहां से सरू करें पहली काली से सारे गाम पद निसा ठीक है आगे रेगा भी करें तो इसके उपर अपन मेना भर रियाज करें तब अपना गला इसके उपर बैठ जाएगा सोरों हमारा गला इसके उपर सेट हो जाएगा तब हमारा गला निड़ार्ण कर सकता है कि हम C-SARP जो है मद्य सब्तक की उसके अगले सब्तक के साथ से आगे रेगा मतक या पतक पहुंचते भी है या नहीं पहुंचते क्योंकि हमें अभी इनी सोरों को अनुब भी नहीं है वैसे ही बज़ा देंगे सारे गमा पत नी सारे ग मैं तो पहुंच गया सा गतक मैं तो मतक भी पहुंचता हूं क्योंकि आपको पता ही नहीं कि आपकी आवाज हार्मोनियम के सुरह से मिलती है कि नहीं मिलती है इसलिए इसकेल को जानने के लिए सी सार पहली काली मद्य सब्तक जो हार्मोनियम है मद्य सब्तक उसकी पहली काली से लेके अगले सब्तक की तार सब्तक की पहली काली तक हमें सोरों का अभ्यास करना पड़ेगा बिलावल थाट में जिसमें मैंने बताया आपको कि पहली काली को साम मानेंगे तो दूसरी काली रहे होगी और नेक्स्ट सपेद जो है एक दो तीन चार चौती सपेद जो होगी वो गह होगा और तीसरी काली मद्य सब्तक की जो है मह होगा चौती काली पह होगा पांसवी काली धह होगा ठीक है और उसके बाद में पहली काली स सावगार उससे पहले वाला सपेज स्वर जो है वो नी होगा, नी और सापास में जुड़े हुए हैं और गव और मौपास में जुड़े हुए हैं, तो अब हम आज से ही इनको कैसे बोले हैं, ये हमको अभ्यास करना है, चार पांच एक्ससाइज ही करेंगे अपन, ताकि जब इनके सुरां को अपर गला बैठ जाए, तो हम अपने स्केल करने धर्ण करेंगे, क्योंकि हम नीचे भी तो बजाएंगे, कोई गाना नीचे भी हो जाएगा, इसलिए गाने वाले की स्केल नहीं होती है, रेंज होती है, तो हमारी रेंज होनीचे ये, कि सी सार्प से लेके, आगे तार सब्तक में मतक और नीचे मद्य सब्तक में मतक वापस लेकिन हम अभ्यास करेंगे कोशिश करेंगे अब कहां तक पहुंसते हैं तो अपने को क्या है कि अपने सी सार्प जो है मद्य सब्तक का उस से नीचे या उपर अपन साफ फिक्स करेंगे और जहां हम साफिक्स करेंगे वो हमारा मद्य सब्तक का सा होगा तो यह फिक्स करने के लिए कोई भी चीज रहस दोड़ने के लिए एक minimum नाप तो होता है न कि फर्स्ट आने के लिए या पास होने के लिए पानसो मीटर जो है दस मिनेट में पार करना जरूर ये पांसो मिटर दस मिनिट में पास करना पार करना जरूरी है मालो ये टाइम रख दिया तो ये तो पास करने की विद्धी होगी अब क्या है कि कोई पांस मिनिट में कर देगा कोई साथ मिनिट में कर देगा लेकिन वो पहले 500 मीटर का अभ्यास तो करना पड़ेगा अपनों को मालूम तो पढ़ना चाहिए 500 मीटर में कितना दम लगाना है तो यही जो है यह मद्य सब्तक जो इस्ता ही मद्य सब्तक है हार्मोनियम का इसके उपर जब हम कुछ एक्सरसाइज करेंगे दो एक्सरसाइज बताऊँगा उसको आप कीजिए फिर अगले वीडियो में दो और बताऊँगा इस तरह से चार चाहिक एक्सरसाइज होगी जिसको आप अभ्यास करते रहे और दो चार दिन अभ्यास करने के बाद जब मैं नेक्स्ट वीडियो लगँगा इसकेल निधान करने का मैं आपको बहुत ही अच्छा फार्बूला बताऊँगा जो आज तक आप कितनी भी आपने जो यूट्यूब के वीडियो देखे होंगे कितनी भी चैंदे देखे होगी और बली और तुबंदरा भीस दिन में आप देखोगे लेकिन जो मैं बात बताऊँगा वो आपको कोई न तो आज देख बताई है और हो सकता है मेरे बताने के बाद और भी लोग बताने लग जाए तो इसकेल फिक्स करना कोई मुश्किल काम ने बहुत ही सरल है आईडिया में आपको दूँगा तो आओ आज अपन बिलावल थाट से जो अभ्यास करना है वो पहला अभ्यास सुरू करते है सर उपर थम आपको सा लगाना है बहुत ही कम हवा बढ़नी है सीधे बैटना है और इस सा के आवाज को सुनना है मन में और मन में ही करना है सा मिला ना इसको नहीं मिले तब तक अभ्यास करते हो मेरे आवाज सुने आप मेरे सा से मिल रही है सा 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 को बिलकु सही बठाना आपको सा के आवाज के हिसाब से आगे रे गमा सबता होंगे सा सा रे गा मा पा धा मेरे सा सा मेरे सा इस तरह से इसका बार बार अभ्यास कीजिए सा सा रे गमा पध नी सा सा नी धा पमा गरे सा पहला अभ्यास ये है दूसरा अभ्यास दो दो एक सरसाथ में अगुलिया बिल्कुल ध्यान रखिया आप अगुलिया जो मैंने बता है ये दो अगुलिया इस पर आएगी ये तीन अगुलिया इस पर आएगी यह अगुट आएगा और यह अगुट आएगा अब करते हैं ये क्या अलंकार है सारे रे ग गम दो-दो अवकसर बोलेंगे 사 रे रे गा गम बन्तrब यह अकसर दो-दो मारा। यह जैसे इसे सा रे बोल दिया, फिर वापस रे गा फिर वापस ग म फिर म प फिर वापस पध धनी नी सा फिर ऐसे ऐसे वापस अवरो आएंगे उपर जाते हैं तो आरो कहते हैं और वापस आते हैं तो अवरो वापस कहते हैं आएंगे अब इसको कैसे करेंगे देखेंगे आप सारे विग गम मप पध धनी निशा सानी निधा धप पम मपध धनी निशा सारे विग गरे रे सानी पहले इसको अलंकार करें दस बार बीस बार तीस बार करें मैंने जैसे बताया वैसे वैसा मैं बोला वैसे वैसे आवाज इन सुरों से मिलाए और फिर इनको एक थोड़ी तेज लें में करें फिर उसको अधिक तेज लें में करें तीन लें में करें सामने लें मद्य लें और तिवर लें तीसरा जो अभ्यास हैं सारे गर्ण इस तीन अक्सर तीन सुर साथ में चलेंगे कैसे सारे गर्ण तीन तीन का जोड़ा चलेगा उसमें एक को छोड़ते रहें जैसे सारे गर्ण बोलेंगे फिर सा को छोड़ देंगे और एक अगला लेंगे जैसे सारे गर्ण आगे बढ़ते रहेंगे और पिछला एक स्वर आगे बढ़ते रहेंगे पिछला स्वर छोड़ते रहेंगे जैसे एक बार में करके बताता हूं जल्दी जल्दी में सारे गर्ण इस तरह से सारे गर्ण यह बोल दिया यह तीन सूर लिए अब अगले तीन सूर लेने यहां से लिए वन टू थ्री अब आपको लेने यहां से वन टू थ्री तो सारे गर्ण अब यह रे हैं तो रे गर्ण अब आपको वापस इसको भी छोड़ना है यहां से तीन सूर लेने गम प फिर यह एक बार वापस समझेए जो जो आगे बढ़ते रहेंगे एक सूर आगे बढ़ते रहेंगे पिछला छोड़ते रहेंगे सारे गरे गम गम प म प ध प ध नी ध नी सा वापस उल्टा सा नी ध नी ध प ध प म प म ग म गरे गरे सा सारे गरे गम गम प म प ध नी ध नी सा नी ध नी ध प ध प म प म ग म गरे गरे सा सारे गारे गमा गम पम पधा पधनी धनी सा सनी धा नीधा पधा पम पम गम गरे गरे सा सारे गरे गमगमपः मपधः पधनी धनी सा सानी धनी धनी धपः धपमगमगरे गरे सा यह तीन एक्सरसाइज में आजा आपको बताए पहले एक्सरसाइज सारे गमपः पधनी सा सानी धनी धन्रपमगरे सा एक यह परला भ्यास दूसरा भ्यास सारे रेग गम मप पध धनी निशा सानी निध धप पम मग गरे रेशा सारे रेग गम मप पध धनी निशा सानी निध धप पम मग गरे रेशा तीसरा तीन एकसर लेने फिर एक एक छोड़ते जाना है सारे गम इसको छोड़ दो रेग मा इसको छोड़ दो गम मप पध धनी इसको छोड़ दो धनी सा सानी ध़ इसको छोड़ दो इसको छोड़ दो धप मा इसको छोड़ दो पम गरे इसको छोड़ दो सानी ध़ नी धप धप मा पमग मगरे गरे सा यह जो तीन एक्सेसाइज हैं बहुत ही मर्त प्रून है और इसका आप अब्यास करें जब आपका लगबग सिर्फ असारेगम पद नीशा की जो अब्यास हैं वो लगबग साथ अब्यास हैं तो वापस यह अपन साथ से साथ का अब्यास हपना अचा हो जाएगा यह अब्यास हो जाएगा उसके बाद में अपने ए शकल नी धर्विड करेंगे फिर शकल हो सकता है कि आपकी यह हो यह हो यह हो यह हो यह हो यह हो यह कोई स्क proposed जुरही Pak जहां तक kamu जैसे अभी में साथ से साथ तक बहुत आराम से पहुँच लाता साथ से साथ तक और रे बोलूँगा तो थोड़ा सा जोर पड़ेगा लेकिन जब सुर जो लगाते हैं तो खाली अलंकार यह नहीं करने अपने को आगे गाने भी गाने तो गाने में तो उसका सुर पैटेंट लगना चाहिए अलंक तो एक अक्सर वहां रुक रहता है तो वहां अगर तार सब तक में रे पर रुका वाए तो वहां रुकना पड़ेगा तो अपने आवाज में इतनी ताकत होनी चाहिए कि अपन जो अपनी स्केल बने तो उसके तार सब तक में सा और रे और गह पर अपन रुक सकें तो तब वो अपने स्केल में समिलित करते हैं अपने क्या हमें वास्ते में बहाँ पहुंच के हूँ और यू अपने इसी में स्केल बनाने में या लंकार करने में भी अपना अगर गला निकल रहा है तो फिर अपने कोdo इसकेल नीची करनी पड़ेगी ताकि अपने हासानी से आगِ मत तक पहुंच चाहे यह जरूर निक अपने यहा से सा यहां करते यह सा अगया है निवर यहां भी आपको सा में जोर पड़ता है मालो तो अपनेसकेल नीची कर लेंगे तो वो भी साही गिना जाएगा वो उस किसी भी गाने का अगर कोई यहां से गायगा ना और उसका साह यह होगा तो उस गाने की राग भले यहां से गाने वाले का साह यह होगा तारसब्त का तो वो राग बराबर मिलान खाएगी मुच्ची स्केल होना नीची स्केल होना कोई माइन नहीं रखती लेकिन आपकी आवाज की इस पस्टता ये माइन नहीं रखती है कि आप जो बोल रहे हो वो सामने वालों को साम सुनाई दे जैसे अब यहाँ आप लंकार अपन करते है न सारे गम ये साफ सुनाई देने चाहिए आपको खुद को भी और अगले को भी सारे रे गम ये भी साफ सुनाई देने चाहिए आपको भी और सामने सुनने वालों को भी ठीक है सारे गरे गम गम पम पध पधनी धनी सा बराबर सब्सके बोलना ही हो नहीं के कहें आप खाली बजा ही रहे हो, बोल नी रहे हो, बोल रहे हो, बजा नी रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए, बोलना भी बराबर है, बजाना भी बराबर है, और एक हाथ से हर्मनिम की हवा भी बरनी बराबर है, और हवा में ज्यादा हवा नी परनी है, ज्यादा हवा परोगे तो य इसलिए अपणी आवाज की आवाज फे जाद़ा होनी चाहिए है है जैसे ये इत्ती आवाज होनी ची बस थोड़ा सा दबाते ही ही है थोड़ी से आवाज बरते ही है हैं हाण ऑघ शुर को भी फोड़ा सा दबाओं जादर दबामने की जरूत महीं कर निचेदा नीہ तिकना इस तरह से ठीक है अगले वीडियो में अगले तीन अलंकार अब्यास के अलंकार है अलंकार नहीं है अच्छली यह अब्यास के लिए है तो इनका अब्यास होने के बार अपन अपनी स्केल ने दर्द करेंगे फिर आप उसी स्केल में अलंकार करेंगे वो अलंकार मैं आपको बहुत अच्छा अलंकार बताओंगा धन्यवाद नमस्कार अच्छाह ॉप